हलो गाइस एक पर फिर से स्वागत है एक नए व्लॉक में और मैं पहुंच चुका हूं लखनाउ यूपी की राजधानी और बहुत ही खुबसूरत जगह यहां पे और अभी पहुंच चुका है इमाम बाड़ा में और यह पूरा जगह है इमाम बाड़ा और इसके अंदर जा तो अभी यह बख सकते हैं यह क्लॉफ टावर है मेरे पीछे इसके पास अभी भूम रहे हैं और कापी जगह क्राउड है यह बख सकते हैं यह पुरा क्राउड है फ्रेंस बहुत जगह धिर है जाम लग जा रही है तो आगे चलते हैं और लखनाव का हाल आपको बताते हैं चलिए एक नई जगा पर फिर से मुला काथ करते हैं तो फ्रेंज अभी आगे हैं वजू खाना और हमस दर्गा लखनव में और मैं देखाता हूं आपको उपर विजिट कराता हूं देख सकते हैं यह पूरा यहां पर लिखा हुआ है आवाशिचत का महमान जब तो चलिए उपर के सफर के बहुत अच्छा दर्गाह है यहां का तो यह फेमस दर्गाह है फ्रेंज देख सकते हैं तो बहुत अच्छा जगाह है कि अच्छा चलिए फ्रेंज इतना ही देखते हैं फिर आगे एक नई लोकेशन पर चलते हैं आपको विजिट कराएंगे कैसा रहते हैं आगे की सफर चलिए यह दर्गाह जो है बहुत फेमस है यहां का दर्गाह जो है तो यह देख सकते हैं और आगे से इधर जो है इमाम बाड़ा है यह वाला जो पीछे देख रहे हैं और हम लोग जा रहे हैं अभी अमबिटकर पार्क और वहां आपको दिखाते हैं कैसा है वहां का सफर चलिए आगे हम चलते हैं नई जगापे फिर से मुलाकात होगी आपका तो यह है फ्रेंड्स लखनाउ का सहर और देख सकते हैं भूख लग रहा है कुछ-कुछ खा रहे हैं लोग आगे जा रहा है हम लोग अमबिटकर पार्क वहां मिलते हैं आप से किस तरीके से स्ट्रेक्चर बना हुआ है बोलते हैं सत्तरीकर में बना हुआ है बहुत किल चतिसगर्टू आल इंडिया पहुच करके पहुच गए हम लोग डाक्तर भीम राव अमबिटकर समाजिक परिवर्तन इस्थल द्वार और यह है अमबिटकर पार का अंदर है और जाएंगे अंदर और देखते हैं कैसा है और बाबा सहाब जो है कल के डेट पे था अमटर कीजिए और हंदी लाइब जी एए हमारा मेसेज्ज पूरा देश्वाशियों के लिए है और इसे के साथ चलते हैं एक नई जगा पर अंदर जाते आपको विजट कराते हैं कैसा है सफल इसी के साथ चलते हैं तो यह देख सकते हैं फ्रेंज समाजिक प्रियोतिन प्रतिक स्थल और यह है अमबिटकर पार के अंदर का नजारा और यहां पर भी देख सकते हैं बाबा सहाब मतारमाई है यहां पर यहां पर भी मस्ता पार का है पानी जरने बार है यहां पर और अंदर में भी देख सकते है वह बहुत बड़ा पार्क बना है और अंदर जाएंगे और देखेंगे हम लोग क्या और अच्छा बना हुआ है इसके अंदर में तो फ्रेंस बने रही है हमारे साथ तो आगे के जरनी अभी हम लोग कर रहे हैं और यह जगा फिर से पहुंचते आपके साथ चलिए फ्रेंस च तो यह है फ्रेंस बड़ी इमाम बाड़ा और इसके अंदर है बुल भुलाईया जोकि बहुत ही फेमस है पचास रुपे का टिकेट है फ्रेंस हमाए का भाव है इसलिए हम लोग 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 नहीं जा रहे हैं और यह देख सकती है तो यह नवाबो का सहर है तो नवाबो का सहर कहा जाता है इसको अब देख सकते हैं इसका हिस्ट्री बताता हूं मैं आपको साही बावली साही बावली के पुरा इतिहास यहां पर लिखा हुआ है अब यह है बड़ी बड़ा इमाम बाड़ा यह पुरा इसका हिस्ट्री है लेख सकते हैं 1775 से 1777 तक यह है पुरा यह निर्मित हुआ है यह पुरा हिस्ट्री अब आधारा अ अ एक काफी प्रेटक यहां प्रेटेमित हैं इस परिसर में अ आह देख सेंगा है अगले आधारा इसे बड़ी इमाम बारा इसे आधाना करेक्षाट कि अ कहिए आधार करेंगा से अ में है। तो फ्रेंस अभी आ गया है देख सकते हैं यह अमेटकर पार्क है उसके उपर सामने खड़े हैं और फ्रेंस अभी नाइट का तरह है और बिस्कली यहां का व्यू जो है बहुत ही अच्छा रात है देख सकते हैं तो अभी नाइट का इस्टे के लिए स्पेस देखेंगे वहां केंपिंग करेंगे और एक अच्छे जगह पर हम लोग फ्रेंस नाइट इस्टे करेंगे और इसके बाद मिलते हैं आज के लिए इतना ही लकनाव का जो है जो ब्लॉगिंग यहीं तक रोकते हैं और कल एक नई व्लॉग के साथ फिर से मुलाकात होगी आपका जो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स जाए बारत